मशूर पी टी सी चैनल वॉइस ओफ पंजाब में जिला बिलासपुर की पंचायत बढ़गाओं के गौरव कॉंडल ने वॉइस ओफ पंजाब का खिताब अपने नाम किया है ग्रेंड फिनाने का आयो जिन अमरिक्सर में किया गया और फाइनल मुकाबले में पहले छे केंडियेट्स में से चार में उसने जगापकी की उसके उपरांद फाइनल में गौरव ने फोक सौंगा कर सभी निरनायक मंडल को अपनी और आकर चित करके दर्शकों की खुब वावाई लूटी इसके उपरांद आन च्वाइस राउंड में भी गौरव ने एक से बढ़कर एक बढ़िया गीत गा कर जज़ों का दिल जीत लिया ये मुकाबला रात बारा बाई तक चला इस जीत से उनके गाउं और शेहर जंडूता बर्टी और ब्लासपुन में लोगों ने पठाके वा आतिश बाजी फोड कर खुशी का इज़ार किया उनके इस जीत में उनके पिता प्रितम सिंग और माता मीना देवी तथा उनके चाचा विजे कॉंडल सहीत गाउं में खुशी की लहर दोड़ गई है पहले जब मेरा कैरियर स्टार्ट हुआ तो मैं फूर्थ क्लास में पढ़ता था और स्कूल में फंक्शन प्रोग्राम बगारा होते थे जिसमें कि हमें फंक्शन के लिए मैं हम स्लेक्ट करते थे उसे स्टेट लेबल तक और डिस्टिक लेबल तक के फंक्शन होते थे उसम हमारे चाचा शिरी जो की जागरन लाइन में थे तो उन्होंने मुझे काफी ज्यादा पर्मोट किया क्योंकि मैं एक लोवर फैमिली से बिलॉंग करता हूं तो उसके बाद जागरन करते करते मैं सारी जगा पे गया ओडिशन बगेरा चलते गया और कार्मा ये चलता गया जि 2014 में मैं उसका विनर रहा और इसके बाद वोईस ओफ हिमालिया 2016 जिसमें मैं सेकिंड रहा उसके बाद मैं अभी में एपीजे कॉलेज आफ फाइन आर्ट से में म्यूजिक कर रहा हूं तो यही मेरा आगे भी ये कार्मा स्टार्ट रहेगा और मैं चाहता हूं कि मैं बॉली में से ही उनके चाचा विजे कॉंडल ने यहां तक पहुंचने में उनका भरपूर सयोग दिया गौरव शुरू से ही मास्टर सलीम को अपना आइडल मानते हैं और उन्हीं के नक्षे कदम पर चलकर आज आगे बढ़ रहे हैं और ये मुकाम खासिल किया है गौरव ने अप पंजाबी एल्बम में भी वे काम कर चुके हैं और अब गौरव संगीत की डिगरी के लिए जलंदर में शिक्षा पराप्त कर रहे हैं बच्पन से ही सलीम की तरह गाना और उन्हीं की तरह संगीत के क्षेतर में नाम कमाना चाहते थे और उन्हीं की तरह हिमाचल के नाम रो और रपोता.